स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से अपने YouTube channel medicine review में, जहां आप पाते हैं सभी दवाइयों का रिव्यू। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे multivitamin injection के बारे में, जो कि सबसे ज़्यादा यूज में लिए जाते हैं। तो कौन-कौन से multivitamin injection हैं, किन-किन बीमारियों में इनका यूज लिया जाता है, इसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो उसमें सबसे पहला इंजेक्शन है Methycobalamine injection. इसकी जो फेमस ब्रांड है वो है न्यूरोकाइंड इंजेक्शन। दोस्तों Methycobalamine को हम मिकोबालामिन के नाम से भी जाना जाता है और इसका मेनली यूज जो है न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी यानी कुपोषण के इलाज में किया जाता है। साथ ही विटामिन बी ट्वेल्व डिफिशियंसी यानी अगर किसी के शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है तो उसमें भी इसका यूज लिया जाता है। एनीमिया यानी अगर किसी के शरीर में खून की कमी हो जाती है तब भी इसका यूज लिया जाता है। आयरन डिफिशियंसी यानी अगर किसी के शरीर में आयरन की कमी हो जाती है तब भी इस इंजेक्शन का यूज लिया जाता है। तो इन सब कंडीशन में इस मिकोबालामिन इंजेक्शन का यूज लिया जाता है। देन इसके बाद अगला इंजेक्शन है Eldervit 12 injection. इस इंजेक्शन के अंदर जो है फॉलिक एसिड, Methycobalamine, नियासिनामाइड और भी बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं और इसका यूज न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी यानी कि कुपोषण यानी जब किसी के शरीर में न्यूट्रिशनल की कमी होने लगती है तो वो व्यक्ति कुपोषण का शिकार हो जाता है। तो इसके इलाज में इस Eldervit 12 injection का यूज लिया जाता है। एनीमिया यानी कि खून की कमी होने पर, हार्ट प्रॉब्लम यानी अगर किसी व्यक्ति को हृदय से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो जाती है तब इस इंजेक्शन का यूज लिया जाता है। आरबीसी प्रोडक्शन, यदि किसी के शरीर में आरबीसी की संख्या में कमी होने लगती है तब भी इसका यूज लिया जाता है। तो इन सब कंडीशन में इस इंजेक्शन का यूज लिया जाता है। देन इसके बाद अगला इंजेक्शन है Polybion injection. दोस्तों ये भी काफ़ी ज़्यादा फेमस ब्रांड है। इसके अंदर साइनोकोबालामिन, नियासिनामाइड, रिबोफ्लाविन, डीपेंथोल और भी बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं और इसका मेनली यूज न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी में किया जाता है यानी कि कुपोषण में किया जाता है। आयरन डिफिशियंसी यानी कि आयरन की कमी होने पर, विटामिन डिफिशियंसी बॉडी में विटामिन की कमी होने पर और डायरिया के इलाज में और अर्थराइटिस यानी कि गठिया के इलाज में, तो इन सब कंडीशन में इस Polybion injection का यूज लिया जाता है।
देन इसके बाद अगला इंजेक्शन है MVI injection. दोस्तों ये भी बहुत ही ज़्यादा फेमस ब्रांड है और काफ़ी ज़्यादा यूज़ लिया जाता है। दोस्तों ये इंजेक्शन एक multivitamin injection है। इसके अंदर कई सारे vitamin, vitamin B one, B five, B six और भी कई सारे विटामिन दिए होते हैं और इसका मेनली यूज न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी यानी कि कुपोषण के इलाज में किया जाता है। स्ट्रेंथ मसल यानी कि मांसपेशी को मजबूत करने के लिए किया जाता है। विटामिन डिफिशियंसी, विटामिन की कमी होने पर किया जाता है। डायरिया यानी कि जब किसी व्यक्ति को दस्त आने लगते हैं तब भी इसका यूज लिया जाता है। डिजीनेस प्रॉब्लम यानी अगर किसी व्यक्ति को चक्कर आते हैं तब भी इस MVI injection का यूज लिया जाता है। देन इसके बाद अगला इंजेक्शन है Nurostar C1 injection. दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा फेमस ब्रांड है। इसके अंदर म्यूकोबालामिन, फॉलिक एसिड और नियासिनामाइड दिया होता है और इसका मेनली यूज एनीमिया यानी यदि किसी व्यक्ति के शरीर में जो है खून की कमी हो गई है तब इसका यूज लिया जाता है। आरबीसी प्रोडक्शन यानी आरबीसी की संख्या को बढ़ाने के लिए, न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी यानी कुपोषण के इलाज के लिए, डायबिटिक न्यूरोपैथी। दोस्तों ये एक बीमारी है, इसमें व्यक्ति के हाथ और पैर सुन्न पड़ने लगते हैं तो उसमें भी इसका यूज लिया जाता है। हाई कोलेस्ट्रॉल यानी यदि किसी के शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ गया है तब भी इस इंजेक्शन का यूज लिया जाता है। देन इसके बाद अगला इंजेक्शन है Vitcofol injection. दोस्तों ये भी काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा बिकने वाला ब्रांड है जो कि एफडीसी कंपनी द्वारा बनाया जाता है और इसके अंदर फॉलिक एसिड, साइनोकोबालामिन और नियासिनामाइड दिया होता है और इसका यूज एनीमिया यानी खून की कमी होने पर, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में भी इसका यूज लिया जाता है। सनबर्न यानी ज़्यादा तेज धूप में रहने की वजह से कई व्यक्तियों की स्किन झुलस जाती है तो उसमें भी इसका यूज लिया जाता है। Vitamin B twelve deficiency, vitamin B twelve की कमी होने पर, डायरिया यानी कि दस्त आने पर, अर्थराइटिस यानी कि गठिया के इलाज में, तो इन सब में इस Vitcofol injection का यूज लिया जाता है। देन इसके बाद अगला इंजेक्शन है Optineuron injection. दोस्तों ये इंजेक्शन एक विटामिन बी कॉम्प्लेक्स इंजेक्शन है और इसके साथ में इसमें विटामिन बी ट्वेल्व भी दिया होता है और इसका यूज एनीमिया यानी कि खून की कमी होने पर किया जाता है। सनबर्न यानी ज़्यादा तेज धूप में रहने की वजह से स्किन झुलस जाती है तो उसमें किया जाता है। मसल क्रैम्प्स यानी अगर किसी को मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है तब भी इसका यूज लिया जाता है। डैंड्रफ यानी अगर किसी को बालों में रूसी है तब भी इस इंजेक्शन का यूज लिया जाता है। तो इन सब कंडीशन में इस इंजेक्शन का यूज लिया जाता है।
तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने सबसे ज़्यादा यूज किए जाने वाले multivitamin injection के बारे में जाना। तो अगर आप इनसे जुड़ी और भी कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तो thanks friends and Vande Mataram.